नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS PR, मैं हूं आदेशपुरी। बिहार में अप्रैल 2016 से पूर्ण शराबबंदी है, यानी कि बिहार में शराब का सेवन करना, तस्करी करना, बेचना या किसी भी तरह के धंधे में लिप्त रहना एक बहुत ही संगीन अपराध माना जाता है। और बिहार को सरकार के द्वारा ये कहा जाता है कि ड्राई स्टेट है, पूर्णतः शराबबंदी है और कुछ लोग ही हैं जो कि इस जो व्यवस्था किया गया है शराबबंदी का, इसका उल्लंघन करते हैं और सरकार जो है उनके साथ बहुत कड़ाई से निपटती है। लेकिन आपको हम बताएं कि बिहार में शराबबंदी के बावजूद भी शराब का सेवन बहुत ज़्यादा होता है और बहुत बड़ी मात्रा में शराबों की खेप पकड़ी जाती है, शराब पिए हुए व्यक्ति पकड़े जाते हैं और सबसे ज़्यादा स्थिति खराब तब हो जाती है जब लोग शराब के नशे में इतना ज़्यादा आदी हो जाते हैं और इतना ज़्यादा उसके लिए पिपासु हो जाते हैं पीने के लिए शराब को कि जहरीली शराब भी पी लेते हैं। और बिहार में बहुत ही बहुत सारी घटनाएं अभी तक हो चुकी है शराबबंदी के बाद कि लोग जहरीली शराब पीने के कारण अपने प्राणों को गंवा चुके हैं। ताज़ा मामला है पश्चिम चंपारण के लौरिया और रामनगर जो इलाके हैं उनके गांव का, जहां पर अभी बताएं कि पिछले दो दिनों से 16 लोग जहरीली शराब पीकर मर चुके हैं। आपको बता दें कि ऐसा नहीं है कि ये पहली बार हो रहा है। 2016 में ही खजूरबानी गोपालगंज में 16 लोग जहरीली शराब पीने से मरे थे, तो वही 2021 की हम बात करें तो होली के समय ही नवादा में 16 लोग जहरीली शराब पी के मरे थे। वही उसी समय आपको बताएं कि बेगूसराय में दो लोग का दो लोगों की मौत जहरीली शराब पीने से हुई थी, तो वही रोहतास में पांच लोग अपने जानों को गंवाए जहरीली शराब पीने के कारण और दो लोग अपनी आंखों की रोशनी को गंवा चुके हैं। वही आपको हम बता दें कि इस साल ही मार्च में कोर्ट के द्वारा, गोपालगंज कोर्ट के द्वारा खजूरबानी जो जहरीली शराब कांड हुआ था उसमें तेरह अभियुक्तों में से नौ को फांसी की सजा दी गई और ये समझा गया कि इस सजा के बाद जो भी अवैध कारोबार करते हैं उनमें डर का माहौल बनेगा और वो ऐसा काम नहीं करेंगे। लेकिन इस पर कोई भी लगाम नहीं लगा है। पश्चिम चंपारण में लगातार दो तीन गांव में लोगों की मौत हो रही है जहरीली शराब पीने के कारण। हालांकि प्रशासन के द्वारा अब स्वीकार लिया गया है कि हाँ, ये मौतें जहरीली शराब पीने के कारण हो रही है, लेकिन पहले पर्दा डालने की कोशिश की गई। चलिए पूरा मामला बताते हैं आपको। लौरिया थाना क्षेत्र एवं रामनगर थाना क्षेत्र के छह गांवों में जहरीली शराब पीने से 16 लोगों की मौत हो गई है, जबकि दो लोगों का इलाज बेतिया के निजी क्लिनिक में चल रहा है। लौरिया प्रखंड के देउरवा गांव और रामनगर प्रखंड के जोगिया और बगहू बगही गांव में दो तीन दिनों में जहरीली शराब से मौत की सूचना पर जिला प्रशासन पूरी तरह से एक्शन में आ गया है। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए शराब कारोबारी ठग शाह के बेटा सुमित को गिरफ्तार किया और दो चौकीदारों को निलंबित भी किया है।
मामले में आगे कार्रवाई को लेकर पुलिस बल और स्वान दस्ता लगातार छापेमारी कर रही है। सूचना मिलने पर डीएम, प्रभारी एसपी बेतिया और नरकटियागंज के एसडीपीओ मौके पर पहुंचे और घर घर जाकर तलाशी ली जा रही है। आपको बता दें कि देवरुआ गांव के ग्रामीणों ने बताया कि चौकीदार मृतकों के घर जाकर उनके परिजनों को धमकाने लगा। चौकीदार कह रहा था कि कोई भी साहब गांव में आने पर पूछताछ करेंगे तो शराब पीने की बात नहीं कहना, नहीं तो पुलिस तुम्हारे घर वालों को गिरफ्तार कर लेगी। चौकीदार की धमकी से सब लोग डर गए। मामले में लौरिया थाना थाने प्राथमिकी दर्ज की गई। स्थानीय चौकीदारों नसरुल्लाह और जयराम राम को निलंबित कर दिया गया है। आपको बता दें कि डिप्टी सीएम से जब इसके बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि लोगों की मौत जहरीली शराब से नहीं हुई, अभी पूरे मामले की जांच चल रही है। सरकार चाह रही है कि कोई कुछ बोले कि आखिर मौत कैसे हुई है। वही आपको बताएं कि जो डीआईजी हैं चंपारण रेंज के, उनका कहना है कि प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है, प्राथमिकी के आधार पर कार्रवाई की जा रही है, जो भी संलिप्त होगा उस पर कार्रवाई की जाएगी। तो आपको हम बता दें कि बिहार में पूर्ण शराबबंदी है, इसके बावजूद भी बहुत बड़ी मात्रा में शराब की खेप पकड़ी जाती है और शराब तस्करी के नायाब तरीके यहाँ मिलते हैं, जो कि देखकर लोगों की और उत्पाद विभाग और पुलिस विभाग के भी होश उड़ जाते हैं कि किन किन माध्यमों से शराब के का खेप जो है बिहार में पहुंचाया जाता है। वही एक और बात कि बिहार में जो भी पुलिसकर्मी है, उत्पाद के विभाग से जुड़े हुए जो अधिकारी हैं, उन लोगों की बहुत बड़ी मात्रा में संलिप्तता शराब माफियाओं के साथ पाई जाती है और ऐसे मामले भी पकड़े गए हैं। बिहार में दर्जनों ऐसे अफसर हैं जिनके शराब कारोबारियों से संबंध होने के कारण, तस्करी में शामिल होने के कारण उनको उन पर कार्रवाई की गई, उन पर बर्खास्त किया गया और 10 सालों के लिए थानेदारी से बाहर कर दिया गया है। बावजूद इसके बिहार के हर एक जिले में आप पेपर देखें तो शराब की खेप पकड़ी ही जाती है। अब ये एक और खबर दिया हुआ है, दरभंगा में है कि दरभंगा में शराब लदी स्कॉर्पियो ने जवान को कुचला। आपको बताएं कि बिहार में शराब माफियाओं ने केवटी थाना के सामने एन एच बावन बी पर थाना के सामने गश्ती कर रहे पर पुलिसकर्मी को कुचल दिया। इतना ही नहीं, उसे स्कॉर्पियो से घसीटते हुए लगभग 200 मीटर तक ले गए। घायल पुलिसकर्मी को आनन फानन में इलाज के लिए केवटी सीएचसी सीएचसी में भर्ती कराया गया। तो आपको हम बता दें कि जो शराब कारोबारी हैं उनका मनोबल इतना बढ़ा हुआ है कि कुछ दिन पहले ही सीतामढ़ी में एक थानाध्यक्ष की हत्या कर दी गई थी जब वो शराब तस्करों को पकड़ने गए थे। इसके अलावा आप मधुबनी से, पश्चिम चंपारण से ही और राज्य के विभिन्न जिलों से ये खबरें सुनते होंगे कि पुलिस टीम पर पूरा शराब कारोबारियों का जो गैंग है उसके द्वारा हमला किया जाता है।
और इसका कारण ये भी है कि कहीं ना कहीं प्रश्रय दिया जाता है पुलिसकर्मियों के द्वारा, पुलिस अधिकारियों के द्वारा शराब व्यवसायियों को, और कमीशन न मिलने पर छापेमारी करने जब जा, जाती है टीम तो उस पर वो जितने भी कारोबारी हैं जो कि अवैध कारोबार करते हैं वो उन पर हमला करते हैं। तो बिहार में पूर्ण शराबबंदी कागजों तक सिमटा हुआ है। वास्तविकता यही है कि शराब जो है यहाँ पर पूरी तरह से आपको उपलब्ध है। आप फ़ोन नंबर व्हाट्सएप पर आपके घर पे होम डिलीवरी होती है, डिलीवरी बॉय बड़ी संख्या में काम करते हैं और ये ऐसे लड़के हैं जो कि मैट्रिक इंटर में पढ़ाई करते हैं और साइड बिजनेस करते हैं। ये इजी मनी का कॉन्सेप्ट इसमें आता है। और इसके साथ ही साथ बताएं कि जो आदी हैं शराब पीने के, वो इतने ज़्यादा इस पीने के लिए पागल हो जाते हैं कि वो फ़र्क नहीं कर पाते कि वो जहर पी रहे हैं या शराब पी रहे हैं। और ऐसे में खजूरबानी, नवादा और पश्चिम चंपारण के लौरिया और रामनगर जैसी घटनाएं होती रहती हैं। तो ज़रूरत है एक बार फिर से बिहार में शराबबंदी कानून के समीक्षा की और इसमें ढील देने की, या फिर कैसे इसको पूर्ण शराबबंदी को लागू किया जाए ईमानदारी से, उस पर एक वृहद आमूलचूल परिवर्तन करने की। नहीं तो ऐसे घटनाएं होती रहेंगी, कारोबारियों के मनोबल बढ़ते रहेंगे और शराबी लोगों की मौत होते रहेगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल NEWS PR को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।